यूपी बोर्ड कक्षा आठवीं के इकाई दस में चतुर्भुज की रचनाएँ हैं और हमें यह देखना है। पहले, सबसे पहले इंट्रोडक्शन में ये दिया गया है फर्स्ट पेज में एक चतुर्भुज बना करके दे दिया गया है और इसमें चार शीर्ष, चार भुजाएँ, चार कोण, संलग्न भुजाएँ, विकिरण, सम्मुख कोण, सम्मुख कोण और सम्मुख भुजाएँ दी गई हैं, उसके बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, सबसे पहला दिया गया है चार शीर्ष। चार शीर्ष में ए बी सी डी आपको लिख देना है। ठीक है, चार भुजाएँ हैं A B, B C, C D और डी ए या ए डी। ए डी आप लिख देंगे, यहाँ पे चार भुजाएँ हो जाएँगी। चार कोण हैं, चार कोण में angle A, angle B, angle C और एंगल डी, ये हो जाएगा। फिर उसके बाद संलग्न भुजाएँ कौन-कौन सी हैं, यहाँ पर सबसे पहले ए बी है और ए बी के ठीक संलग्न में कौन सा, कौन सी और भुजा है, बी, ए डी है, ए बी ए डी। और नेक्स्ट और भी है जो कि हमारे पास ये दिख रहा है, सी के साथ संलग्न भुजा है, एक सी बी या बी सी बोल सकते हैं और सी डी बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देंगे। विकर्ण, विकर्ण जो है, विकर्ण में ए सी एक विकर्ण है और बी डी एक विकर्ण है। आप ये रेखा देख रहे हैं जो कि एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हुए निकल रही है, ए सी और बी डी, ये विकर्ण है। फिर सम्मुख कोण कौन सा है, सम्मुख कोण में कोण देखना होता है, एंगल ए है, एंगल सी है, ये दोनों एक दूसरे के सम्मुख हैं। ठीक है, फिर उसके बाद आपके बी बी डी एक दूसरे के सम्मुख में कोण है। सम्मुख भुजाएँ अंतिम में दिया गया है, सम्मुख भुजाएँ बताना है। भुजा ए बी के सम्मुख भुजा डी सी है। आप देख पा रहे हैं कि ए बी, ए बी के सम्मुख कौन सी भुजा है, डी सी। ए बी के विपरीत में या सम्मुख सामने कौन सा है, कौन सी भुजा है, डी सी। और ए डी के सामने कौन सी भुजा है, बी सी। तो हमें लिख देना है बी सी। नेक्स्ट पेज में चलेंगे। नेक्स्ट पेज में भी भरने के लिए दिया गया है। यहाँ पे आ, कुछ चित्र दे दिए गए हैं आपके सामने, आप देख पा रहे हैं। यहाँ निम्नांकित सारणी के दिए गए चतुर्भुज की विशेषताएं रिक्त स्थानों में भरिए। चतुर्भुज ए बी सी के अंग, यहाँ पर आपके सामने सात चित्र दिए गए हैं और नाम और विशेषताएं दी गई हैं, कुछ इसमें आपको भरने के लिए छोड़ दिया गया है। ठीक है, समलंब ट्रेपीजियम वह चतुर्भुज जिसके सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समानांतर होता है, यानी कि जो ये चतुर्भुज सारे ही चतुर्भुज हैं, चार भुजाएँ हैं इन सभी के, तो इनमें से दो जो भुजाएँ हैं, एक युग्म, एक जोड़ी है, एक युग्म है जो कि समानांतर है। और फिर उसके बाद नेक्स्ट दिया गया है सम, समांतर, समांतर माफ़ कीजिए, समांतर होगा, समानांतर नहीं, समांतर होगा। समांतर चतुर्भुज पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम में वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएँ समांतर होती हैं, सम्मुख भुजाएँ आमने सामने वाली भुजाएँ क्या होती हैं, समांतर होती हैं। समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ समान होती हैं। तो समांतर जो भुजाएँ हैं इसके और इसके सामने जो ए बी के सामने डी सी है या सी डी है और ए डी के सामने बी सी है, ये दोनों भुजाएँ एक दूसरे के समान होंगी, ठीक है। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण समान होता है और समांतर चतुर्भुज के सम्मुख जो कोण बनता है वो कैसा कोण बनता है, वो समान कोण बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है सम चतुर्भुज यानी कि रोम्बस, वह समांतर चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ समान हों, यानी कि जिसकी चारों भुजाएँ समान होती हैं। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को केंद्र पर प्रतिच्छेदित करते हैं। यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर समांतर चतुर्भुज की जिसकी चारों भुजाएँ, चारों भुजाएँ यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सम चतुर्भुज रोम्बस सारी भुजाएँ समान होती हैं, यहाँ पे कहा जा रहा है। और बताया जा रहा है कि इसकी जो केंद्र की, केंद्र में विकर्ण है, विकर्ण एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हुए निकलती है। आयत, यहाँ पर वह चतुर्भुज, इसकी परिभाषा हो जाएगी, वह चतुर्भुज है जिसकी सम्मुख भुजाएँ, जिसके सम्मुख की भुजाएँ क्या होती हैं, समान होती हैं। डी सी के सामने आप सी डी के सामने देख रहे हैं ए बी है, ए बी भुजा और सी डी भुजा एक दूसरे के समान है और यहाँ पर बी सी भुजा ए डी भुजा के समान है और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, ठीक है। आयत के दोनों विकर्ण बराबर होते हैं, यानी कि जो दोनों विकर्ण गुजरेंगे ए सी से और ए से सी तक और बी से डी तक जो विकर्ण है वो बराबर होंगे। या इसमें इस तरीके से प्रत्येक कोण बराबर होते हैं, ये भी कहा जा सकता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है वर्ग। वर्ग स्क्वायर अंग्रेजी में कहते हैं, वह चतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएँ समान होती हैं। चारों भुजाएँ क्या होगा यहाँ पे, जिसकी चारों भुजाएँ समान होती हैं, ठीक है।
यहाँ पर आप देख रहे हैं चारों भुजाएँ, ठीक है, चारों भुजाएँ समान हैं, ठीक है, और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होगा? 90, ठीक है। वर्ग के दोनों विकर्ण बराबर होते हैं, वर्ग के दोनों विकर्ण बराबर होंगे, जो विकर्ण होगा वो बराबर हो जाएगा। आ, वर्ग के विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। समकोण यानी समान कोण पर एक दूसरे को विभाजित करते हैं। एक दूसरे को विभाजित करने की वजह से समद्विभाजित भी इसे कहा जाता है। उत्तल चतुर्भुज कॉन्वेक्स क्वाड्रिलेटरल वह चतुर्भुज जिसके प्रत्येक कोण 180 डिग्री से छोटे होते हैं, यानी कि जो भी कोण बनेगा वह कितने का होगा? वह 180 डिग्री से कम का होगा। क्रमांक एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः में दिए गए चतुर्भुजों में प्रत्येक चतुर्भुज का प्रत्येक कोण 180 से छोटा है। जितने भी यहाँ पर एक से लेकर के छः के बीच में सारे ही जो दिए गए हैं, यहाँ तक आप देख पा रहे हैं कि सारे ही कितने डिग्री कोण बनेंगे, सारे 180 से कम के बनेंगे। नेक्स्ट है अवतल चतुर्भुज कॉनकेव क्वाड्रिलेटरल, वह चतुर्भुज जिसका एक कोण 180 डिग्री से बड़ा होता है। इसमें यहाँ 180 से इसलिए कहा जा रहा है कि कोई भी कोण जो हो सकता है वो 180 से बड़ा हो सकता है। क्रमांक सात में दिया गया चतुर्भुज अवतल चतुर्भुज है, इसका एक कोण डी बी सी या ए बी किसी एक कोण, किसी अन्य दो कोणों से बड़ा होगा। आप यहाँ पर दो कोण, दो अन्य कोणों की तुलना में यह डी जो है वो बड़ा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कम्प्लीटली जो आपको एक्सरसाइज करने के लिए खुद से दिया गया था वो कर लिए हैं। नेक्स्ट चलते हैं टेन ए के तरफ, यानी कि टेन ए में कहा गया है सत्य असत्य करने के लिए। पहले फर्स्ट में बोला जा रहा है कि चतुर्भुज में दो विकर्ण होते हैं, चतुर्भुज में दो विकर्ण होते हैं, यह सत्य है। चतुर्भुज की चारों भुजाएँ सदैव बराबर होती हैं, चतुर्भुज की चारों भुजाएँ सदैव बराबर नहीं होती हैं। आपके आ, सारे चतुर्भुज जो हैं वे अलग-अलग होते हैं, जिसके वजह से क्या है हमने अभी पढ़ा यहाँ पर कई ऐसे हैं जो कि युग्म में कुछ समांतर हैं और कुछ, कुछ की चारों भुजाएँ समांतर हैं और कुछ ऐसे भी होंगे जिनके कोई भी समांतर नहीं होंगे भुजाएँ। तो यहाँ पर इस तरीके से हम इस स्टेटमेंट को असत्य कह सकते हैं। चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएँ सदैव समान होती हैं। चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ, सामने वाली जो भुजा होगी वो सदैव बराबर होगी, समान होगी, ऐसा उचित नहीं कहा जा सकता क्योंकि जैसे हम यहाँ पर देख रहे हैं कि सम्मुख की जो भुजा है वह बराबर नहीं है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है वर्ग वह वर्ग वह समचतुर्भुज है, यानी कि वर्ग के बारे में बातचीत की जा रही है। वर्ग वह चतुर्भुज है जिसके चारों कोण समकोण होते हैं, ठीक है। हम जब यहाँ पर पढ़ रहे थे तो चारों भुजाएँ समान होती हैं, यानी कि समकोण होते हैं। तो समकोण होते हैं तो ये सत्य हो जाएगा। आयत वह समांतर चतुर्भुज है जिसके चारों कोण समकोण होते हैं। यहाँ पर भी हम आयत के बारे में पढ़ चुके हैं, जिसके चारों कोण समकोण होते हैं, यह भी सत्य हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चतुर्भुज के चारों अंतः कोण कोणों का योग 360 डिग्री होता है, यानी चतुर्भुज के चारों अंतः कोणों को अगर हम जोड़ते हैं तो उसका योग कितना प्राप्त होगा हमें? 360, यानी कि यह सत्य है। हमें याद रखना है एक बात कि जब हम चतुर्भुज पढ़ रहे हैं तो उसके चारों कोणों को जोड़ने पर जब हम यहाँ पर जो कोण बनते हैं, ठीक है, ये सारे कोणों को अगर जोड़ते हैं यहाँ तो फिर हमारे पास क्या मिलने वाला है? हमारे पास यह मिलेगा कि सभी को मिला करके 360 डिग्री का बनेगा, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण समान होते हैं, यानी समांतर चतुर्भुज जो होता है वह क्या है, उसके विकर्ण समान होते हैं। तो यहाँ पर समांतर चतुर्भुज के सम्मुख भुजाएँ समान होती हैं और अगर समान होगा तो इसके मतलब इसका मतलब यह सीधा सीधा है कि जब हम इसके समांतर चतुर्भुज में जब विकर्ण को गुजारेंगे तो उसके मेज़रमेंट जो होगी वो सेम टू सेम जाएगी, ठीक है। तो यह भी सत्य हो जाएगा। चतुर्भुज के दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। चतुर्भुज के दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्वि समद्विभाजित करते हैं। समद्विभाजित करते हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है कि समद्विभाजित करें। समद्विभाजित करने में वर्ग के लिए यहाँ पर लिखा गया है कि समद्विभाजित करता है तो इसके लिए सही है, लेकिन प्रत्येक पे लागू नहीं किया जा सकता है, तो यह असत्य हो जाएगा। असत्य में हमने क्या क्या देखा, एक दूसरे नंबर पर, फिर तीसरे नंबर पर और आठवें नंबर को रॉन्ग स्टेटमेंट दे दिया गया है। ये तीन स्टेटमेंट को छोड़ करके बाकी सारे सत्य होंगे। नेक्स्ट है, निम्नांकित चतुर्भुजों के आधार पर क्रमांक क्रमानुसार उनकी भुजाओं, शीर्षों, कोणों और विकर्णों के नाम बताइए। इसके लिए नेक्स्ट वीडियो में हम बातचीत करेंगे डिटेल से। अभी के लिए इतना।
सही है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।